क्या आपने कभी लायन और टाइगर के क्रॉस ब्रीड को देखा है? क्या आपने ऐसे जानवर के बारे में सुना है जो जीबरा और टॉंकी का मिक्षर है? या फिर क्या आपने कभी लायन और लेपर्ड दोनों के रंग रूप वाले जानवर को देखा है? शायद नहीं देखा होगा और ना ही इससे पहले कभी सुना होगा क्योंकि ये कुछ ऐसे hybrid जानवर है जिनके बारे में कम ही सुनने को मिलता है लेकिन ये इतने कमाल के है कि इनको एक बार देखना तो जरूर बनता है इसलिए आज हम आपके लिए लेकर आये हैं दुनिया के सबसे अजीब दिखने वाले hybrid जानवर तो इस वीडियो को अन तक जरूर देखे अगर आपने कभी famous series friends को देखा होगा तो आप इस बिना बालो वाली बिल्ली को आसानी से पहचान लेंगे इस बिल्ली को स्फिंग्स कैट या फिर कैनेडियन कैट भी कहा जाता है इस प्रजाती का सबसे पहला किटिन तोरॉंटो के एक घर में नाच्रली पैदा हुआ था जिसका नाम प्रून था इसके बाद इसका मेट उसी की मां से कराया गया जिससे कुछ और बिना बालो वाली बिल्लिया पैदा हुई और उसी की बदावलत आज इस हाइब्रिट बिल्ली की संख्या ठीक ठाक है अमारिका और रश्या में पाई जाने वाली इस बिल्ली को लोग घरों में पालना काफी पसंद करते है इन बिल्लियों की शरीर पर बाल ना होने के बाद भी ये आसानी से ठंडी जगों पर रह सकती है इन बिल्लियों की एक और खास बात ही ये है कि ये दिखने में तो ज़्यादा अच्छी नहीं लगती और काफी गुस्से वाली लगती है लेकिन असल में ये बिल्लिया काफी शांत और फ्रेंडली होती है जैसा कि आप इसके नाम से अंदाजा लगा सकते है ये हाइब्रिड जानवर टाइगर और लाइन का मिक्स है इसको मेल लाइन और फीमिल टाइगर को क्रॉस ब्रीट करके बनाया गया है लाइगर का शरीर फीमेल लाइन की तरह होता है और इसके उपपर टाइगर की तरह हलकी हलकी धारिया दिखाई देती है इनका वजन और लंबाई दोनों ही आम टाइगर और लाइन से जादा होती है जहां इनका वजन करीब 400 किलो तक होता है बही इनकी लंबाई 9 से 11 फीट तक हो सकती है अपनी इसी खासित की वजह से ये पूरी cat family में सबसे बड़ा जानवर है Size में ज़्यादा बड़े होने की वजह से इनको खाने के लिए ज़्यादा चाहिए होता है ये एक दिन में 50 किलो से भी ज़्यादा खाना खा सकते है अभी तक के सबसे बड़े लाइगर का नाम हर्क्यूलीज है जिसका वजन 420 किलो है मतलब दो लाइइन से भी ज़्यादा जिसको Guinness Book of World Records में भी शामिल किया जा चुका है इस हाइब्रिड जानवर को मेल टाइगर और फीमेल लाइन का क्रॉस्पीट करके बनाया गया है टाइगर में अपने माता पिता दोनों के गुण साफ दिखाई देते है इनके गरदन के पास लाइन की तरह घने बाल होते है और टाइगर की तरह ब्लैक स्ट्राइप्स होती है लेकिन ये ब्लैक स्ट्राइप्स सभी टाइगिंज में देखने को नहीं मिलती बात करे इस hybrid जानवर के size की तो ये size में लगबग अपने parents जैसा ही होता है पर इनका वजन लायन के बराबर करीब 170 kg तक का हो सकता है इस जानवर को आप आसानी से किसी जंगल में नहीं देख सकते क्यूंकि इसकी breeding कराना कानूनन अपराद है जिसकी बज़से ये जंगलों में न रहकर जू में रहते है ताकि जितने भी टाइगन मौजूद है उनकी अच्छे से देख बाल की जा सके लेकिन जो भी हो ये जानवर दिखने में कमाल का लगता है अगर आप भी हमारी बात से अग्री करते है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्यूंकि ऐसे ही कमाल के जानवर आगे भी है ये जानवर मेल जीब्रा और फीमेल डॉंकी को क्रॉस बीड करके बनाया गया है इस हाईब्रिड जानवर को देखकर आप अंदाजा लगा सकते है कि ये कही न कही अपने माता पिता जैसा ही दिखता है जहां इसका साइज और अपिरेंस टॉंकी जैसा है तो वही दूसरी तरफ इसके शरीर पर जीब्रा जैसी लाइन्स भी है ये जानवर काफी रेर है जिसकी वज़र से ये कम ही देखने को मिलता है और जू में टूरिस अट्रैक्शन की तरह रखा जाता है इस जानवर के माता पिता के सुभाव में काफी अंतर होता है जहां गधा सालों से पालतू होने की वज़र से शांत होता है वही जीब्रा जंगली होने की वज़र से काफी आक्रमक होता है और जॉंकी को अपने जीब्रा पिता से आक्रमक होने का गुण मिला है ये इंसानों पर ही नहीं बलकि दूसरे जानवरों पर भी अपना गुस्सा निकालते है और वही डॉंकी मामा के गुण की वजह से ये भारी सामान को भी अपने उपर आसानी से ढो सकते है फीमेल लायन और मेल जैगवार मेट से हाइब्रिट प्रजाती के जैग लायन का जन्म हुआ है ये स्टोरी काफी इंट्रेस्टिंग है अक्चली ये एक लव स्टोरी है जिसकी शुरुवात दबेर क्रीक सैंचुरी उंटारियो से होती है यहाँ एक फीमेल लायन और एक मेल जैगवार को लाया गया था लायन का नाम लोला था और जैगवार का नाम डियाबलो था ये दोनों बचपन से ही साथ बड़े हुए थे जब सैंचुरी के लोगों ने बड़े होने पर लोला और डियाबलो को अलग कर दिया तो दोनों काफी अपसिट रहने लगे लोला ने तो खाना भी छोड़ दिया था जिसके बाद सैंचुरी के लोगों ने दोनों को वापस साथ रखने का फैसला किया और कुछ समय बाद लोना ने दो जैग लाइन्स को जन्म दिया जिसका नाम जहजारा और सुनामी रखा गया जहजारा देखने में अपने जैगवार पिता की तरह लगता है वही सुनामी का रंग अपनी लाइन मा के उपर गया है लेकिन दोनों का साइस लगबग लाइन जितना ही बड़ा है ये ग्रिजली बेर और पोलर बेर का हाइब्रिड है जिनको पिजली बेर भी कहा जाता है ये बेर भी जैग लायन की तरह ही प्राकृतिक तरीके से बना है यानि की ग्रिजली बेर और पोलर बेर के मेट के बाद ये bear देखने में polar bear और grizzly bear से भी ज्यादा cute लगता है जहां grizzly bear का रंग dark brown होता है और polar bear का रंग सफेध होता है तो वही इस hybrid bear का रंग light cream होता है और ये इन दोनों bear से ज्यादा fluffy होता है लेकिन सभी growler bear एक जैसे नहीं होते, कुछ के उपर brown धबबे भी होते है बात करें इनके size की, तो ये polar bear से कुछ inches ही बड़े होते है पहली बार किसी growler bear का पता 2006 में चला था, जब पहली बार इनको Canada की जंगल में देखा गया इन bears की संख्या और भी बढ़ रही है, जो की अच्छी बात है जैसा की नाम से ही पता लगता है, इसको female common bottle nose dolphin और male false killer whale को hybrid करके बनाया गया है ये जीव देखने में काफी शांदार लगता है, इसको scientist ने एक research के तौरान बनाया था, जो की सफल रहा ये हॉल फिन देखने में dolphin जैसी लगती है, बस इनके उपर shark की तरफ फिन होता है, और उनके दात काफी अलग होते है, जो देखने में काफी खतरनाक लगते है, लेकिन असल में ऐसा है नहीं, ये अपने दातों को किसी को काटने के लिए इस्तमाल नहीं करती हॉल फिन का सुभाव dolphins की तरह होता है, जिसकी वजह से ये काफी friendly होती है, इनका रंग डार्क ग्रे होता है, जो की shark के black कलर और डॉल फिन के light ग्रे कलर से मिलकर बना है, इस वक्त सिर्फ दो ही हॉल फिन पूरी दुनिया में मौजूद है, जिनका नाम केकाई मालू और उस सानी से पता लगाया जा सकता है कि ये horse और donkey का crossbreed है, जहां इसकी body घोड़े की तरह दिखती है, वही इसका face donkey की तरह साफ नजर आता है, अगर इस जानवर को donkey से compare किया जाए, तो ये उनके मुकाबले जादा मस्बूत है, जहां मामूली donkey का size छोटा होता है, वही ये size में बड़े होते है, इनके पैर भी normal donkey से बड़े और मस्बूत होते है, साथ ही इनका शरीर भी भारी होता है, जिससे ये ज़्यादा वजन भी उठा सकते है, जो किसी hybrid जानवर के लिए थोड़ा मुश्किल होता है, अपनी इन सभी qualities की वजह से ये hybrid किया गया donkey, donkey family में सबसे इस बिल्ली को काफी लोगों ने देखा होगा, लेकिन बहुत ही कम लोग जानते होंगे कि ये बिल्ली hybrid करके बनाई गई है, इसको serval wild African cat और बालतू बिल्ली का crossbreed करके बनाया गया है, जिन लोगों को बिल्ली के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी है, उनको पता होगा क बिल्ली काफी आलसी होती है, लेकिन ये hybrid cat बाकी बिल्लीों के मुकाबले काफी शैतान, चुलबुली और playful होती है, ये गड़ इस बिल्ली को serval wild African cat से मिले है, लेकिन ये wild cat की तरह आकरमक नहीं होती, बलकि काफी शान्त होती है, इसकी बज़र से लोग इसको घर में पालना काफी पसंद करते है, ज्यादा तर लोग इस बिल्ली को इसके कलर कोट की बज़र से भी पालते है, क्यूंकि ये दिखने में काफी attractive लगती है, लेकिन ये बिल्ली अपने खाने को लेकर काफी ज्यादा possessive होती है, अगर इनका मालिक भी इनके खाने को हाथ लगाता है, तो ये उस पर भी हमला कर सकती है, नमबर वान, लेपन, मेल लेपर्ड और फीमेल लायन का क्रोस बीट करने के बाद आधा लायन और आधा लेपर्ड जैसा जानवर बना, जिसको लेपर्ड नाम दिया गया, इसको देखकर ऐसा लगता है, जैसे किसी ने लेपर्ड और लायन को फोटोशॉप करके एक नई तरह का जानवर बना दिया हो लेपन के सिर वाला भाग लायन की तरह लगता है और बाकी पूरी बॉडी लेपर्ड की तरह लगती है इनकी बॉडी पर लेपर्ड प्रिंट भी होता है जो की साफ देखा जा सकता है इनकी बॉडी लायन की तरह होती ये लेपर्ड की तरह आराम से क्लाइम कर सकते है और इनी के तरह पानी में मज़े भी लेते हैं कई बार लेपर्ड और लाइन के हाइब्रिट को बनाने की कोशिश की गई लेकिन ये इतने ज्यादा सक्सेस्फुल नहीं रहे इसके बाद जपान में एक हाइब्रिट बनाया ग और जो काम फ्रकृती नहीं कर पाती उसको साइंस पॉसिबल कर देती है जैसा कि आपने यहां पर देखा तो कैसी लगी आपको ये वीडियो हमें कॉमेंट करके जरूर बताए वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करे ऐसे ही और भी मज़दार वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करे और प्रेस करे बेल आइकन